नमस्कार दोस्तों, मैं UMESH Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में बात करेंगे nifty bank nifty को, साथ साथ बात करेंगे कि क्यों मुझे अब यहां से बाजार में एक रिवर्सल दिखाई दे रहा है। पूरी एनालिसिस करूंगा, आज का पीनल दिखाऊंगा और इसके अलावा बहुत सारी चीजें हैं दोस्तों जो आज की वीडियो में मुझे डिस्कस करना है। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज मैं दोस्तों प्रॉपर वीडियो नहीं बना पाया जिस तरीके से मैं पहले वीडियो बनाता था। रीजन उसका क्या है क्योंकि सिस्टम में थोड़ी प्रॉब्लम चल रही थी, तो आज मैं आपके लिए स्क्रीन वीडियो बना रहा हूँ, स्क्रीन बेस्ड वीडियो बना रहा हूँ। अब यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे तो अगर मैं nifty bank nifty की बात करूँ तो nifty में आपको ये दिखाई दे रहा होगा कि बाजार में, जैसे कि हमने कल आपको आपके सामने बताया था कि मार्केट थोड़ा बुलिश लग रहा है, आपको बताया था कि बाजार तेज है, बाजार में तेजी रहेगी और बीस हज़ार बीस के आसपास हमने पोजीशन बाय करी थी। आज nifty की अगर बात करें तो आज हाई बन गया था twenty thousand one sixty seven के आसपास, अच्छा खासा हाई देखने को मिला था। बट मैंने अपनी पोजीशन को एग्जिट नहीं करा था। रीजन उसका क्या था, क्योंकि मेरा मानना थोड़ा सा अलग था, मुझे लग रहा था बाजार और तेज हो सकता है, बुलिश और हो सकता है। बट उसके बाद हमें कुछ ऐसी चीजें दिखाई दी जिसकी वजह से मुझे अपनी पोजीशन को एग्जिट करना पड़ा। वो क्या था वो मैं आज आपको आज की वीडियो में प्रॉपर तरीके से समझाना चाहूँगा। तो एग्जैक्टली अगर हम यहाँ पे देखें तो मुझे यहाँ पे अगर मैं वन आवर का चार्ट लगाऊं तो यहाँ से मुझे सेलिंग पोजीशन दिखाई थी। अगर मैं nifty की बात करूंगा तो nifty को अगर हम देखेंगे तो आवरली चार्ट पे मैं जाता हूँ, इसके आवरली चार्ट पे, तो आवरली चार्ट पे एक पैटर्न दिखाई दिया। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे दोस्तों इस जगह पे ये एक पैटर्न है दोस्तों जिसको बोलते हैं इवनिंग स्टार। इवनिंग स्टार की वजह से मैंने क्या करा था, अपनी बाइंग वाली पोजीशन को सेल में कन्वर्ट कर दिया था और सेल पोजीशन बना दी थी, जिसकी वजह से वहां से बाजार थोड़ा बहुत तेज हो चुका है। मैं मानता हूं कि मार्केट थोड़ा सा अगेंस्ट हो गया मेरे, क्योंकि पहले मैं बाइंग में था, बाइंग में बाजार चला, दो दिन लगातार बाजार में तेजी दिखाई दी और उसके बाद आज एक छोटा सा रिवर्सल देखने को मिला। यानी कि अगर आप देखेंगे तो बाजार में अगर nifty की बात करें तो डबल टॉप भी बन गया था यहाँ पे और इवनिंग स्टार पैटर्न भी बन गया था जो कि अवर्ली चार्ट में था। अब भाई मैं कैंडस, अब मैं टेक्निकल एनालिस्ट हूँ, मार्केट में टेक्निकल टेक्निकल बेस के चार्ट के बेस पे मैं ट्रेड करता हूँ, तो भाई मेरा को तो यहाँ पे ट्रेड बनाना ही था। दूसरी बात अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे डबल टॉप बना हुआ था और डबल टॉप के साथ साथ अगर आप देखेंगे तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो नेगेटिव डाइवर्जेंस भी हमें यहाँ पे दिखाई दे रहे थे। अब नेगेटिव डाइवर्जेंस भी दिखाई दे थे, डबल टॉप भी था और इवनिंग स्टार भी था, जिसकी वजह से मैंने शॉर्ट पोजीशन बनाई। और मैंने nifty की अगर बात करें तो nifty को यहाँ पे हमने क्या करा था एग्जैक्टली मैं आपको बताना चाहूंगा, बीस हजार पचास के आसपास जब nifty चल रहा था तो वहां पे मैंने अपनी शॉर्ट पोजीशन बनाई थी। उसके बाद बाजार 50 पॉइंट्स ऊपर चला गया, मेरे अगेंस्ट चला गया, बट मुझे अभी बाजार में एक रिवर्सल दिखाई दे रहा है। जब तक मार्केट बीस हजार ट्वेंटी थाउजेंड वन सिक्सटी का लेवल ब्रेक नहीं करता, वन सिक्सटी सेवन का, मैं यहां से बेरिश हूं। अब बेरिश क्यों हूं उसके बहुत सारे आ, आ, मैं आपको रीजन बताना चाहूंगा। अब आप ये भी बोलेंगे कि कल आप बुलिश बोल रहे थे, हाँ मैं बुलिश बोल रहा था, मार्केट बुलिश हुआ भी, बट चीजें चेंज हुई तो मैं भी चेंज होऊंगा। क्यों, क्या रीजन है वो मैं जल्दी से समझाना चाहूंगा। अब अगर आप देखते हैं nifty का, ये तो मैंने आपको बताया अवर्ली चार्ट के हिसाब से सेलिंग पैटर्न बना हुआ है, ठीक है, इसमें इवनिंग स्टार बना हुआ है। अगर हम डेली चार्ट को भी देखें तो डेली चार्ट में एग्जैक्टली आपको मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा, इसको अगर दोस्तों हम देखेंगे तो ये जो पैटर्न है इसको बोलते हैं इवनिंग स्टार। आप यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इवनिंग स्टार पैटर्न है।
और बेसिकली डोजी बनी है। लास्ट में अगर हम आज की बात करें तो डोजी बना के nifty बंद हो गया है। अगर कल के दिन बेरिश कैंडल ओपन होती है, अगर कल के दिन, आप ध्यान में रख लें दोस्तों, इसको नोट कर सकते हैं, अगर कल के दिन बाजार बेरिश होता है, बेरिश यानी कि कल रेड कैंडल बनती है, यानी कि क्लोजिंग जो है, कल की क्लोजिंग साढ़े तीन बजे वाली क्लोजिंग ओपनिंग से लोअर होती है दोस्तों, वहां से आपको एक बड़ा रिवर्सल भी दिखाई दे सकता है। अब दो लेवल है दोस्तों, वो मैं आपको बताना चाहूंगा, थोड़ा सा जो बता ठीक से नहीं पा, पा, पा रहा, रीजन उसका क्या है, क्योंकि यार सिस्टम में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है जिसकी वजह से आज मैं स्क्रीन बेस्ड वीडियो बना रहा हूँ। मगर आप अगर आप देखेंगे तो मैं इस पर भी आपको प्रॉपर तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ कि ये रेजिस्टेंस लेवल है जो कि बनता है बीस हज़ार का। अगर ये इवनिंग स्टार है और कल की कैंडल बेरिश होती है और बीस हज़ार के नीचे अगर बाजार चलता है, यानी कि यहाँ से सौ पॉइंट नीचे, तो हो सकता है आपको आने वाले टाइम पे एक बड़ा रिवर्सल भी देखने को मिल सकता है। दोस्तों आपको कहना चाहूंगा कि बाजार में जब ट्रेंड चेंज होता है तो आपको भी चेंज होना पड़ेगा, क्योंकि trend is your friend. Trend आपके फेवर में चल रहा है तब तक आपका दोस्त है, ट्रेंड आपके फेवर में नहीं है तो वो आपका दुश्मन हो जाएगा, आपको फिर दोस्त दोस्त दूसरा चुनना पड़ेगा। मार्केट बुलिश है तो बाइंग करके ट्रेड पैसा बनाओ, मार्केट बेरिश है तो सेल करके पैसा बनाओ। आपको एक डायरेक्शन चुननी बहुत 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 ज्यादा जरूरी है। मगर सबसे बड़ी गलती हमारी मार्केट में होती है कि हम एक डायरेक्शन को चुन लेते हैं, हम एक ही दोस्त बनाते हैं, हम दो दोस्त नहीं बनाते। यहाँ पे हम कहते हैं जी भाई मैं तो बायर हूँ, मैं तो बाइंग करूंगा, मैं तो सेलर हूँ, मैं तो सेलिंग करूंगा। ऐसा नहीं, आपको अपॉर्चुनिस्ट होकर काम करना पड़ेगा। कई बार आप गलत भी होंगे, एक बार नहीं, दो बार नहीं, दस बार आप गलत होंगे, बट जब आप सही होंगे तब आप ज्यादा पैसा कमाएंगे। अगर आप देखेंगे तो आज मॉर्निंग में मेरे को नब्बे हजार से ज्यादा का प्रॉफिट भी हो रहा था। अगर आप देखेंगे आ, क्यों? क्योंकि जो मेरी प्रिडिक्शन थी उस प्रिडिक्शन के अकॉर्डिंगली मार्केट ओपन हुआ था। उसके बाद बाजार रिवर्स हो गया तो कोई बात नहीं दोस्तों, मैं भी रिवर्स हो गया, मैंने भी सेल पोजीशन बनाई। बट कल के दिन मुझे लग रहा है कि शायद बाजार में एक गिरावट देखने को मिल सकती है। रीजन उसका क्या है, एक तो इवनिंग स्टार आवरली चार्ट पे, दूसरा डेली चार्ट पे देखेंगे तो डोजी बनी हुई है जिसको इवनिंग स्टार बोलते हैं, बट उसकी कंफर्मेशन कल के दिन आने वाली है। तो कल का दिन जो है nifty के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। फ्राइडे है कल, और फ्राइडे को देखते हैं कि कल मेरी जो एक्सपेक्टेशन है उसके हिसाब से मुझे बाजार थोड़ा सा वीक ही लग रहा है। अगर हम bank nifty को देखते हैं तो bank nifty भी यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो bank nifty में भी सेम यहाँ पे इवनिंग स्टार पैटर्न बना हुआ है। और bank nifty का कल का दिन भी बहुत ही क्रूशियल है, क्योंकि अगर कल बेरिश कैंडल होती है तो बेरिश कैंडल के बाद नेक्स्ट कैंडल पे आप अपनी सेलिंग पोजीशन बना के चल सकते हैं। तो अभी मेरे पास जो पोजीशन है दोस्तों वो nifty bank nifty दोनों में डैशबोर्ड में अपना दिखा देता हूँ। आज का अभी लॉस सत्ताईस हजार के आसपास दिखा रहा है। रीजन उसका क्या है, क्योंकि मेरे पास सेलिंग पोजीशन है, पहले बाइंग वाली पोजीशन से मैंने पैसा बना लिया था, बट सेलिंग पोजीशन है जिसमें वन थाउजेंड क्वांटिटी मेरे पास nifty की है और bank nifty की पोजीशंस भी मेरे पास हैं, टू ट्वेंटी फाइव क्वांटिटी है। तो ये सत्ताईस अट्ठाईस हजार पे आप मत देखो, रीजन उसका क्या है, मेरे पास क्वांटिटी ज़्यादा है, क्वांटिटी ज़्यादा है तो इतना चलता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाजार अगर थोड़ा सा भी रिवर्स होता है मेरे फेवर में आता है तो ये बीस पच्चीस हज़ार रुपये पचास हज़ार साठ हज़ार प्रॉफिट में भी दिखाई देंगे। अब bank nifty भी मुझे बीरिश क्यों लग रहा है, क्योंकि इसमें भी लास्ट कैंडल डोजी बनी है और दूसरा यहाँ से अगर आप देखेंगे तो अवर्ली चार्ट इसका आप देखेंगे तो अवर्ली चार्ट पे भी इसमें एक छोटा सा डबल टॉप पैटर्न बनाया है जो कि डाइवर्जेंस भी दिखा रहा है। तो 45,900 के नीचे एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बन सकती है bank nifty में सेलिंग की। तो 45,900 का एक इसका इंपॉर्टेंट लेवल है, उसके नीचे जाएगा तो शॉर्ट पोजीशन बनाई जा सकती है। बाकी दोस्तों थोड़ा सा अदानी पोर्ट के बारे में बात कर लेते हैं। अदानी पोर्ट में भी मेरी पोजीशन अभी बनाई नहीं है, बट एग्जैक्टली इसमें भी सेलिंग बनता है। रीजन उसका क्या है, क्योंकि इसमें पैटर्न बनाया है जिसको बोलते हैं dark cloud cover daily chart पे, जो कि सेलिंग की कंफर्मेशन दे रहा है। और दूसरा एक स्टॉक और मैं जिसके बारे में चर्चा करना चाहता वो है विप्रो। विप्रो की बात करेंगे तो विप्रो में भी एक शूटिंग स्टार पैटर्न दिखाई दे रहा है और उसके हिसाब से भी बाजार में गिरावट आई और हो सकता है कि गिरावट आगे भी जारी रहेगी। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैंने आपको nifty bank nifty की एनालिसिस करके बताई है। बाकी अगर आपको और भी डिटेल चाहिए तो आप क्या कर सकते हैं, आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है और मैं एग्जैक्टली आपको दिखा देता हूँ टेलीग्राम चैनल में क्या क्या चीज़ें हैं। आप हमारा पब्लिक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको Chart Analysis से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है और जो भी मेरे ट्रेड्स हैं वो यहाँ पे मैं पोस्ट करता हूँ, जिससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। बाकी दोस्तों अगर आप और भी ज़्यादा एडवांस लेवल पर सीखना चाहें तो हमारा कोर्स है, आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बारे में बताना चाहूँगा, ये हमारा कोर्स है Technical Analysis का, जिसमें जो 7,999 का है, 28 वीडियोस 10 आवर्स का कोर्स है, जिसमें candlestick, chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का combination, demand supply, psychology, price action सिखाया जाता है। इसके साथ साथ Options Strategies और Technical Analysis और ऑप्शन का कॉम्बो भी है, इसको आप परचेज कर सकते हैं। और साथ साथ यहाँ पे अगर आप कोर्स परचेज करेंगे तो जो भी सर्विसेज होंगी वो आपको हमारी तरफ से मिलेगी, यानी कि जो भी अगर आपको डाउट हो कोर्स से रिलेटेड, कुछ भी पूछना हो पैटर्न से रिलेटेड, आप डायरेक्टली मेरे को कॉल कर सकते हैं। बाकी दोस्तों nifty bank nifty का एनालिसिस करिए और रीज़न क्या है कि क्यों मुझे यहाँ से बाजार में थोड़ा सा रिवर्सल दिख रहा है वो मैंने आपको बता दिया। बाकी जो 20,167 का लेवल है वो बहुत क्रूशियल लेवल रहेगा, उसके ऊपर जाएगा तो बाजार में थोड़ी सी तेजी दिखाई देगी, बट अभी फिलहाल मुझे लग रहा है कि बाजार 20,000 के नीचे जाता हुआ दिखाई दे रहा है और मुझे 19,950 का लेवल फिर से दिखाई दे रहा है कि वहां तक बाजार आ सकता है। बाकी दोस्तों कल देखते हैं, कल इंपॉर्टेंट डे है, कल देखते हैं कि बाजार किस तरीके से रिएक्ट करेगा। तो आज की वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करना चाहूँगा। आशा करूँगा वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।